हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप? आप सभी का आपके अपने YouTube channel more creative पर स्वागत है। आइए जाने आपके काम की तीन बड़ी खबरें।
पहली खबर, मानसून आगे भी सक्रिय रहेगा प्रदेश में, जानते हैं कब तक सक्रिय रहेगा। दूसरी बड़ी खबर, खरीफ फसल पंजीयन की तिथि में हुई है वृद्धि। और तीसरी बड़ी खबर, अतिवर्षा फसल मुआवजा अपडेट, जानते हैं अभी तक सरकार ने कितनी मुआवजा राशि दे चुका है। चलिए देखते हैं तीनों बड़ी खबरें। एक नवंबर 2019 का अपडेट है। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगला वीडियो आपको शीघ्रता से मिले। राज्य शासन द्वारा खरीफ 2019 में ई उपार्जन पोर्टल पर पंजीयन की अंतिम तारीख 30 अक्टूबर को बढ़ाकर अब 6 नवंबर कर दिया गया है। मक्का, सोयाबीन, मूंग, उड़द, अरहर, मूंगफली, कपास, तिल और रामतिल उत्पादक किसानों की सुविधा को ध्यान में रखकर यह निर्णय लिया गया है। जनसंपर्क विभाग, मध्य प्रदेश शासन। अभी भी आप सभी ने यदि पंजीयन नहीं कराया है तो मक्का, सोयाबीन, मूंग, उड़द, अरहर, मूंगफली, कपास, तिल और रामतिल फसलों का पंजीयन ई उपार्जन तथा किसान ऐप पे जाकर के करवा लें या फिर सोसाइटी में जाकर के भी आप करवा सकते हैं। दूसरी बड़ी खबर, मध्य प्रदेश वेदर अलर्ट, अरब सागर में उठा अब यह तूफान, जानिए कब तक होते रहेगी मध्य प्रदेश में बारिश। 31 अक्टूबर 2019 को मध्य प्रदेश के वैज्ञानिकों ने यह जानकारी दी है कि पिछले दिनों अरब सागर में उठे तूफान क्यारर का असर भी समाप्त नहीं हुआ था कि वहां एक महानामक तूफान उठ गया है। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक पहले ही वातावरण में काफ़ी नमी के कारण प्रदेश में अलग-अलग स्थानों पर बौछारें पड़ने का सिलसिला जारी है, फिर भी यह थमने का नाम नहीं ले रहा है। इस तूफान के कारण शुक्रवार से प्रदेश के वातावरण में नमी की मात्रा और बढ़ने की संभावना है। इससे दो दिन बाद प्रदेश के दक्षिण पश्चिम क्षेत्र में बादल छाएंगे और तेज बौछारें पड़ने की संभावना है, जबकि अभी बारिश नहीं होना चाहिए क्योंकि फसलें, कुछ फसलें कट चुकी है और कुछ फसलें कटने की कगार पर है। इस दौरान यदि बारिश होती है तो किसानों के लिए चिंता का विषय है। तूफान का असर प्रदेश में नवंबर के प्रथम सप्ताह तक जारी रहने के आसार हैं। ध्यान रखिएगा, नवंबर का प्रथम सप्ताह अर्थात एक सप्ताह और कहीं-कहीं छिटपुट बारिश हो सकती है। मौसम विज्ञान केंद्र के वरिष्ठ मौसम वैज्ञानिक उदय सरवटे ने बताया कि पिछले आठ दिनों से प्रदेश के अलग-अलग स्थानों पर बरसात का सिलसिला जारी है। गुरुवार को भी हरदा, खंडवा, देवास, धार आदि में बौछारें पड़ी हैं। सरवटे ने यह भी बताया कि क्यारर तूफान के कारण अरब सागर से लगातार मिली नमी के कारण ही पिछले एक सप्ताह से रुक रुक कर बरसात हो रही है। हालांकि अब वातावरण में नमी की मात्रा कुछ कम होने लगी है, लेकिन गुरुवार को अरब सागर में महा नामक चक्रवाती तूफान उड़ गया है और वह महा नामक शक्तिशाली तूफान ओमान की तरफ बढ़ने लगा है। इसके प्रभाव से एक बार फिर प्रदेश में नमी आने का सिलसिला शुरू होने जा रहा है। इसके अतिरिक्त बंगाल की खाड़ी में अंडमान के पास एक कम दबाव का क्षेत्र बन गया है और जहां कम दबाव का क्षेत्र बनता है वहां पर बारिश होती है। इस सिस्टम के कारण प्रदेश में नमी बढ़ेगी। इससे नवंबर के पहले सप्ताह में अलग अलग स्थानों पर बरसात का क्रम जारी रहने के आसार हैं। इसलिए ध्यान रखिएगा, नवंबर का प्रथम सप्ताह भी बारिश भरा रहेगा। तीसरी बड़ी खबर, अधिक बारिश से पीड़ित किसान परिवारों को दिया गया है 200 करोड़ रुपए का मुआवजा। राज्य सरकार की ओर से 31 अक्टूबर 2019 का अपडेट है। इस वर्ष अतिवृष्टि के कारण देश के अलग अलग राज्यों में बाढ़ का रूप ले लिया गया था। इस बारिश तथा बाढ़ से किसानों की फसल के अलावा घर, मवेशी आदि का नुकसान हुआ। इस वर्ष देश के अलग अलग राज्यों में भी अभी भी बारिश से फसलों को नुकसान हो रहा है। इस वर्ष की बारिश ने कई वर्षों का भी रिकॉर्ड तोड़ दिया है। मध्य प्रदेश में पिछले 25 सालों का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। बारिश ने किसानों को हुई आर्थिक नुकसानी से अगली फसल पर भी प्रभाव पड़ रहा है। इसके लिए बाढ़ पीड़ित राज्यों ने अपने अपने राज्य के किसानों को आर्थिक मदद कर रही है। कई किसान अभी भी फसल नुकसान के मुआवजे की राह देख रहे हैं। बिहार एवं मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने किसानों को सहायता करना शुरू कर दिया है और मध्य प्रदेश सरकार ने अभी तक 200 करोड़ रुपए की सहायता की है प्रदेश के किसानों के लिए। प्रदेश के सबसे ज़्यादा बाढ़ से प्रभावित जिलों में में से मंदसौर, आगर और नीमच में फसल क्षति के लिए राशि का वितरण शुरू कर दिया गया है। इसके पहले भी इन जिलों को 270 करोड़ रुपए का वितरण किया जा चुका है। इस प्रकार से तीन जिलों में अभी तक राज्य सरकार ने 200 करोड़ रुपए का भुगतान कर दिया है और जहां जहां ज़रूरत है वहां पर दे रही है। लेकिन केंद्र सरकार से राशि आने की बात है, अभी तक केंद्र सरकार से मुआवजा राशि नहीं आई है, इसलिए राज्य सरकार नाराज है केंद्र सरकार से। इसी के तहत बिहार राज्य सरकार राज्य के किसानों को साढ़े तेरह हजार रुपये प्रति हेक्टेयर की मदद कर रही है, जिसके लिए नवंबर के प्रथम सप्ताह से किसानों के लिए आवेदन शुरू हो जाएंगे। इसके तहत सभी वर्ग के किसानों को शामिल किया गया है, लेकिन यह केवल उन जिलों के लिए है जहां पर बाढ़ से किसान तथा खरीफ फसल की नुकसानी हुई है। अतिवृष्टि और बाढ़ से हुई क्षति के विरुद्ध राहत वितरण और क्षतिग्रस्त भौतिक अधोसंरचना की मरम्मत, पुनर्निर्माण और निर्माण आदि के लिए राज्य सरकार द्वारा तेज गति से काम करने के निर्देश दे दिए गए हैं। अक्टूबर में ही भारत सरकार से एनडीआरएफ से 6,621 करोड़ 28 लाख रुपए अतिरिक्त राशि की मांग की गई है। वर्ष 2013, 2015 और 2017 में भी बाढ़ तथा सूखा पड़ने पर भारत सरकार को सहायता का मेमोरेंडम नवंबर महीने तक दिया गया था। केंद्र सरकार का अध्ययन दल 21 जिलों में दौरा कर अतिवृष्टि की तबाही देख चुका है और दोबारा सर्वे करके केंद्र सरकार को इसकी रिपोर्ट सौंपी गई है। केंद्र सरकार ने कर्नाटक और बिहार को सहायता राशि दे दी है, लेकिन मध्य प्रदेश को अभी तक नहीं दी है। इसी के तारतम्य में मोदी सरकार के खिलाफ दिल्ली में जाकर प्रदेश सरकार धरना देगी और उन्हें वचन याद दिलाएगी कि मध्य प्रदेश में भी अतिवर्षा से किसानों की फसलें खराब हुई है, बहुत जनमाल की हानि हुई है। केंद्र सरकार मध्य प्रदेश के किसानों को मुआवजा राशि अतिशीघ्र दे। मध्य प्रदेश की कमलनाथ सरकार कुछ बड़ा ऐलान कर रही है। सूत्रों की ओर से खबर आ रही है कि सीएम कमलनाथ और उनकी कैबिनेट के मंत्री दिल्ली स्थित जंतर मंतर पर धरना देने की योजना बना रहे हैं। राज्य सरकार का आरोप है कि केंद्र सरकार की ओर से पैसा नहीं मिल रहा है, कमलनाथ सरकार इसलिए नाराज है। अमित शाह से मिलकर आए थे कमलनाथ जी, लेकिन फिर भी अभी तक मुआवजा नहीं मिला। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ हाल ही में केंद्रीय मंत्री अमित शाह से मिलकर आए थे। राज्य सरकार की ओर से जारी बयान के मुताबिक करीब 45 मिनट की मुलाकात के दौरान कमलनाथ ने शाह से आग्रह किया था कि फसलों के नुकसान और आधारभूत अवसंरचना के नुकसान की भरपाई के लिए एनडीआरएफ से 6,621 करोड़ रुपए जारी किए जाएंगे ताकि 55 लाख से अधिक किसानों की मदद हो सके, लेकिन अभी तक मुआवजा राशि नहीं आई है। वहीं पर प्रधानमंत्री से भी मिले थे कमलनाथ जी। कमलनाथ जी ने गृह मंत्री को सूचित किया कि मध्य प्रदेश में सामान्य से छियालीस फीसदी ज़्यादा बारिश हुई है। इससे पहले उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी मुलाकात की थी और अपनी मांगों से जुड़ा ज्ञापन उन्हें सौंपा था। कमलनाथ ने यह आग्रह भी किया कि केंद्रीय दल की ओर से नुकसान का फिर से आकलन किया जाए और केंद्रीय दल पुनः आकलन करके चला गया है, फिर भी इसके बावजूद भी अभी तक केंद्र सरकार से कोई राशि नहीं आई है। मंत्री पीसी शर्मा ने कहा कि यहाँ राज्य मंत्रालय में पत्रकारों से चर्चा में यह जानकारी दी और उन्होंने कहा कि इस बार अतिवृष्टि और सबसे जुड़ी प्राकृतिक आपदाओं के कारण राज्य में लगभग 55 लाख किसान प्रभावित हुए हैं। इस संबंध में केंद्र सरकार से राहत राशि मुहैया कराने का अनुरोध किया गया है, लेकिन अभी तक राहत राशि नहीं दी गई है। शर्मा ने कहा कि कुछ समय और इंतजार किया जाएगा और यदि फिर भी केंद्र सरकार ने राहत राशि प्रदान नहीं की तो राज्य सरकार के मंत्री दिल्ली केंद्र सरकार के खिलाफ प्रदर्शन करेंगे। उन्होंने कहा कि जब केंद्र सरकार कर्नाटक और बिहार जैसे राज्यों में राहत राशि दे सकती है तो यह मध्य प्रदेश को क्यों नहीं दी जा रही है। बिल्कुल देना चाहिए मध्य प्रदेश को, क्योंकि मध्य प्रदेश में भी 28 सांसद जीत करके दी है जनता ने और केंद्र सरकार को जल जरूर देना चाहिए, अन्यथा अगले चुनाव में केंद्र सरकार फिर नहीं आ पाएगी। इसलिए मेरी भी वीडियो के माध्यम से केंद्र सरकार से अपील है कि जल्द से जल्द मुआवजा राशि प्रदेश को दे ताकि किसानों को थोड़ी राहत मिल सके। तो इस प्रकार से खबरें थी। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करिएगा। इसी से जुड़े एक सवाल के जवाब में शर्मा ने कहा कि आज मंत्रिपरिषद की बैठक में यह भी मुद्दा उठा। मंत्रियों ने अफसोस जताते हुए कहा कि केंद्र सरकार राज्य के किसानों के साथ भेदभावपूर्ण रवैया अपना रही है। उन्होंने यह भी जानकारी दी कि राज्य के सभी 29 मंत्रियों ने प्रभावित किसानों को राहत राशि पहुंचाने के उद्देश्य से अपने एक-एक माह का वेतन देने की घोषणा की है। और मैं वीडियो के माध्यम से यह भी अपील करता हूं, जो भी व्यक्ति वीडियो देख रहा है और वह सामर्थ्य है देने में तो किसी भी अपने आसपास के क्षेत्र में यदि कोई किसान अतिवर्षा से प्रभावित है तो उनकी मदद कर सकते हैं। तो इस प्रकार से अपडेट था। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगला वीडियो आपको शीघ्रता से मिले। मिलते हैं सर अगले इसी प्रकार आपके काम की खबर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।